चार और पाथ जुलाई की रात्री में यहां जजवार खाना के अंतरगा थे ग्रह डखेती घटना घटित हुई थी इसमें जो घर स्वामी है शशी कुमार उनका नाम थी उनके द्वारा प्रात्मी की विदर्च कराए गई थी और ये काफी संवेधन सील घटना थी गई थी मामला वड़ा संवेधन सील था इसलिए इसमें जो इडिशनर एस्पी इस्ट हैं सहरयार दी उनके नित्यत्मी एक साइटी बनाई गई थी जिसमें टीयाई के टीम जजवार की जो थाना द्यक्षे हैं इमन्त वोग उनके प्रादिकारी कट्रा के जो थाना द्यक् किया चाहे हो टेक्निकल या मोबाइल सब्लांस हो या फिर हम लोग की विजिट हो या डॉग स्कॉइट हो या फिर हम लोग का जो मैनुवल अमसंधान का तरीका है वो भी है चुकि शुरू के दस दिन तक लगवाग हम लोग को इसमें बहुत कुछ खास लीड नहीं मिले है ब्ल पाए लेकिन इसके उपरांत हम लोगों को कुछ खुछ लिर्ट बीलने लगे और वीड के आदात पे कल शाम को ुसमें दीन लोग की गरिफतारी हुई है जिस्में कुछ राशी भी हम लोग ने बरामत की है जो तीन लोग गिरिफ्तार किये गए हैं इसमें से एक का नाम मनोहर पासवान है दूसरे का नाम चंदन पासवान है और तीसरे का नाम चंदन ठाकुर है यह तीनों ही लोग गिरिफ्तार किये गए हैं इन तीनों के ही पास से हम लोगों ने 97000 रुपया जो रासी लूठी गई कुलमला के अभी तक जो अलसंधान में आया वही आया है कि लगभग इसमें 10 लोग सामिल थे 10 में से 3 लोग हमने घृत्तार किया है एक गट्ती है जो काटी के रहने वाले हैं और जिनका नाम सकल पास्वान है यह उस घट्ना में सामिल थे और वहां पे लोगों के द्वारा बम भी चलाए गए थे और गोली भी चलाए गए थे उसी क्रम में एक गोली इनको भी लग गई और गोली लगने जो जैसे चुकी गोली चेस्ट में लगी थी जैसा कि जो तीनों अपरात कर्मी दिफतार उनके लगभग 10-15 मिट के अंतराल में उनकी मिद्धी हो गई यह लोग उनके सव को लेके वहां से आये और बगल में यह जगेती जहां यह घटे हुए थे वहां तो उनके सव को बोरे में रखा इसमें जो एक अपड़ात कर्मी चंदन ठापूर के रहने वाले हैं और पेशे से अपना आटो लेके गए ते और उस आटो में उनने बोरे में सव को रखा और सव को बाद में नदी में ठेख दिया हम लोग प्रूसिस कर रहे हैं बोडी को खोजने की ते इसमें जो चौथे अभियुत के सकल पास्वान की जो सकल साहर और इसके अलाबाब जो उनकी धरन प अधिक इथा सब लोग खागाल रहे हैं इसमें से जो चंदन ठापूर है और चंवें पास्वान है योग पहले एक बार जेल गए हैं मदनिसेश से सम्मंदिर काने मनुवर पास्वान की इसमें ग्रफ्तार किये गए हैं और वो भी घटना इस्तर पर ते यह जो तीनों लोग ग्रफ्तार की गए तीनों लोग भी घटना इस्तर पर गए पर जाए नहीं सबी मुझफरपुर के हैं बिविन ठाना शित्रों की है कुछ काटी के है कुछ चछजगार की है कठरा के इसके लावा लोकल टाउन में ग्रमपुरा थाना है वहां के रहने वाले हैं जिसमें इसम्बल होगे थे खटे होगे थे आठ अपरात कर्मी और यह अपरात कर्मी खट्टा होटे ऑटो से गए यह जज़वार गए वहां पे एक अपरात कर्मी के घर में फिर दो लोग और सामिर हुए वहां से एक स्कॉर्पियो और एक ऑटो इन दोनों ही वहानों से यह लोग गटना इस्तल पर गए और उनने गटना को अंजान दिया जो जहां पर गटना गटना तुछी नहीं के पास वी एक बगीचा था इनलों के पास रौ मट्रियल पहले से था तो बगीचे में बहुत चोटे-चोटे से जो बम होती है डब्बे वाले उन बमों को भी महां तयार किया था उसके भी कुछ एक्जिविट्स हम लोगों के दौर अपने सपनों के आशिया को दे एक नई पहचान माभवानी डेकॉर प्राइवेट लिमिटेड के साथ जो है ऑथराइज डिस्टिब्यूटर ओफ कजारिया देश की मिट्टी से बनी टाइल से देश को बनाते हैं और जहां मिलती है सभी प्रकार के इंडियन औन इंपोर्टेट ग्रेनाई माबुल, सानिटरी एवं कोटा स्टोन का अनोखा एवं आकर्जग संग्रे माभवारी डेकॉर प्राइवेट लिमिटेड मतलब अकम्प्लीट फ्लोर सलुशन्स न्यू जीरो माइल दादर रोड मुजफरपूर कॉल 99347 53 111